नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. गजब का उत्साह दिखाया है आप लोगों ने और अब तो हमें ये लग रहा है कि हम सब मिल करके कुछ बहुत बड़ा करने जा रहे हैं, इतना बड़ा जिसकी कल्पना ही शायद किसी ने ना किया हो। बस अब ये ढंग से हो जाए। आप सबका स्नेह, आप सबका प्यार, आप सबकी मोहब्बत, आप सबका सम्मान और आप सबका हमारे प्रति, साथ ही साथ श्री शनिदेव के प्रति जो आपने भाव दिखाया है, हम उसके लिए आप सबके बहुत कृतज्ञ हैं। मित्रों, आप सबने बार-बार एक बार, अ, ये प्रश्न आप कर रहे हैं, ना आ पाने की असमर्थता बता रहे हैं कि आप आ नहीं पाएंगे। 30 तारीख बनारस, स्थान और तारीख निश्चित है, इसमें अब कोई प्लस माइनस नहीं है। अगर कोई इस तारीख पर कहीं व्यस्त है बहुत ज़्यादा और नहीं आ पा रहा है, लेकिन स्थायी सदस्यता लेना चाहता है, तो उसके लिए हमने एक वीडियो प्रोग्राम सेट करने की प्लानिंग किया। उसको एक वीडियो भेजा जाएगा ट्रेनिंग के लिए, अर्थात बिना आए भी आप कर सकते हैं, लेकिन पहले आप आने के लिए विचार करिए, आप आने का प्रयास करिए, और बहुत मजबूरी है तो बात अलग है। व्यवस्था हो गई है, आप पेमेंट कर सकते हैं। संख्या हम निर्धारित करते जा रहे हैं, बस एक दो दिन और ज़्यादा से ज़्यादा, और फिर ये चैप्टर स्थायी सदस्यता अभियान का बंद करेंगे। एक बार फिर से जिन्होंने भी अपना सहयोग किया है, 1 रुपये से लेकर के, बहुत सारे लोगों ने 1 रुपया भी किया है, 5 रुपये भी किया है, 8 रुपये शनिदेव का अंक 8 का है तो 8 रुपये भी हमारे पास पेमेंट आए हैं। उन सबको हम बार-बार उन सबको हम आभार व्यक्त करते हैं। हम क्या ज़्यादा करेंगे, हमारे लिए तो ये है ही नहीं। इस धन का उपभोग जो भी वंचित समाज, जो भी उपेक्षित लोग, जो भी आवश्यकता वाले ज़रूरतमंद लोग करेंगे, उनके रोए से आपके लिए आशीर्वाद निकलेगा ही निकलेगा। आपका ये एक पैसा आपके आने वाले दिनों में आपके लिए करोड़ बन करके आएगा, भरोसा रखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
सर्वप्रथम आज का पंचांग। वैशाख माह शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि है, शाम छह बजकर इकतीस मिनट तक। इसके बाद नौमी तिथि। चंद्रमा कर्क राशि में, नक्षत्र रहेगा आज का आश्लेषा, योग रहेगा वृद्धि, तदनुसार दिनांक 9 मई दिन सोमवार। राहुकाल सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं और गुलिक काल आप कोई भी नए और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज की सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आपने जो प्रयास किया उसको आज पूरा होता हुआ देखेंगे। मन में उत्साह रहेगा, चमक रहेगी और शुभत्व रहेगा। व्यापार आपका अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। आज निवेश का फल मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ अच्छा किया जा सकता है। सरकारी क्षेत्र आप पर आज विश्वास जताएगा। गवर्नमेंट सेक्टर वाले आज आपके लिए बहुत प्रसन्नता जाहिर करेंगे। प्रोफेशनल लाइफ, निवेश का फायदा मिलेगा। कुछ अच्छा करने की चाहत आज पूरी कर लेंगे आप। आज का दिन दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत सुखद है। पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे के साथ रहेंगे। लव लाइफ आपके लिए कुछ सोच समझ करके एक अलग तरह की शुरुआत कराएगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आपको आज का दिन बेहतर करने के लिए? हल्दी लगाइए अपनी रिंग फिंगर में और नाभि को स्पर्श कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज बताने नहीं है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत इकसठ, सिक्सटी वन। वृषभ राशि, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। सही में इतना पॉजिटिव कहीं नहीं मिलेगा जहां खाली सकारात्मकता हम आपको देते हैं। तभी तो कहते हैं कि कम से कम 20-20 लोगों को आप लोग शेयर करिए, सबको। आप सोचो हर 20 20 20 20 20 हर कोई पॉजिटिव हो जाएगा यार, और क्या चाहिए। सबसे बड़ा उपाय, आप 5 लाख रुपए का नीलम एक तरफ और पॉजिटिव सोच एक तरफ। नीलमवा तो आपको पटक के मारेगा, पॉजिटिव सोच आपको उठा ले जाएगा, आसमान छू लेंगे आप। पढ़ाई के प्रति आज आपका जुनून जागृत होगा।
मानसिक प्रसन्नता रहेगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। व्यापार अनोखा है, निवेश का फायदा होगा। प्राइवेट सेक्टर में आज वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए कई रास्ते आज खुल जाएंगे। प्रोफेशनल लाइफ में आज कोई मित्र नया प्रोजेक्ट दिला सकता है। महिला मित्र के साथ अच्छा समय बीतेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत सुखद एहसास कराएगा। मुश्किलों का हल निकलेगा। लाभ के अवसर बनेंगे। लव लाइफ थोड़ा सा तनाव दे रहा था, लेकिन शाम होते होते स्थिति आपकी सुधर जाएगी और आप पॉजिटिव हो जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और लीवर की प्रॉब्लम होगी। प्रयोग क्या करना है? आज गुलाब जल से थोड़ा सा तिलक लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत 62। मिथुन राशि, चिंताओं से मुक्ति मिल रही है। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ होगा। व्यापार अच्छा है, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख है। नई नौकरी के प्रयास पश्चिम दिशा से मिल रहे हैं। सरकारी क्षेत्र आज आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। बॉस प्रसन्न रहेंगे। आज प्रमोशन के लिए पैरवी कर सकते हैं। प्रोफेशनल लाइफ में मन बहुत प्रसन्न रहेगा। आज शादी की चर्चा हो सकती है। मानसिक शांति मिलेगी। धन की स्थिति सुधर रही है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा। एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करेंगे और मुश्किलों का हल निकलेगा। लव लाइफ आपके लिए अच्छा है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। विवाह की चर्चा आज हो सकती है। नए प्रपोजल पर विचार कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंख और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? ओम अंग अंगारकाय नमः, इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग आज लाल, भाग्य प्रतिशत 68। 9 मई दिन सोमवार, कर्क राशि, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। पढ़ाई के लिए आज अवसरों का लाभ होगा। शिक्षा में सुधार हो रहा है, बड़ा ऊंचाई छुएंगे। व्यापार अच्छा है, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र में आज बॉस के साथ अच्छा समय बीतेगा। रुके धन की प्राप्ति होगी। प्रोफेशनल लाइफ शुभता है। हर प्रकार की स्थिति से आज उलझन से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ और मैरिड लाइफ, आज शादी के लिए उत्तम दिन है। शादीशुदा जिंदगी के लिए सर्वोत्तम दिन है। दोनों स्थितियां आपके लिए आज अनुकूल रहेंगी।
कर्क राशि वालों के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर थोड़ा सा सरसों का तेल रखकर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज वाहन उधार नहीं देना है। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत 63। अगली राशि सिंह, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी, दिनांक 9 मई, दिन सोमवार। पढ़ाई में आज अनुकूलता है, शिक्षा के लिए सुधार वाली स्थिति बनी रहेगी, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल है, निवेश का फायदा होगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख, मकान का सुख और नई नौकरी की संभावना। प्रोफेशनल लाइफ में निवेश का लाभ मिलेगा। आज नए काम मिल सकते हैं। आज पुरानी समस्या से बाहर निकलेंगे। व्यक्तिगत मसले पर थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। लव लाइफ आपके लिए अच्छा रहेगा, अनुकूलता देगा। आज हो सकता है कि शादी की चर्चा हो जाए और होती है तो कर लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंखों से पानी आना और जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? आज दाहिने हाथ के अंगूठे पर थोड़ा सा केसर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत 51। 9 मई कन्या राशि, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। शिक्षा के लिए आज जो भी विचार किया उसके अनुसार आप कदम बढ़ा देंगे। पढ़ाई पूरी होगी, अवसर बड़े मिलेंगे। व्यापार अच्छा है और उनके काम बन जाएंगे, चिंताओं से मुक्ति है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए एक नया रास्ता खोलेगा और उसका लाभ आपको होगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है। आज मन बहुत प्रसन्न रहेगा, काम में लगेगा और आपकी सराहना होगी। ऑफिस में अगर आपकी प्रशंसा हो तो इससे बढ़कर उपलब्धि क्या है बताइए? यही तो है पॉजिटिव भविष्यवाणी। आप 10-10 लोग को शेयर किया करिए, हमने आप सबसे आग्रह किया है। आप लोग 1 लाख तक व्यूज़ पहुंचाइए, तब हम मानेंगे कि हाँ, हमारा श्रम, हमारा परिश्रम आप समझते हैं और पूरा आपके हाथ में है, ये और कोई किसी के हाथ में नहीं है। आप शेयर करेंगे, सामने वाला देखेगा, वो शेयर करेगा और देखेंगे और हम लोग 1 लाख क्रॉस कर जाएंगे। कन्या राशि, आज का दिन दाम्पत्य जीवन के लिए नई शुरुआत है। विवादों से मुक्ति मिलेगी। लव लाइफ एक नया आरंभ, विवाह की चर्चा, आज मानसिक मजबूती मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा सा जोड़ों में दर्द रहेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए आज कन्या राशि को?
हरी सब्जी किसी जरूरतमंद को थमाइए। क्या नहीं करना है, दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। भूरा रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। नौ मई सोमवार, तुला राशि, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। पढ़ाई के लिए आज सकारात्मक सोच ऊंचाई छुआ देगी। आज दोस्तों के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा। व्यापार अच्छा है और उनके काम बन जाएंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। अवसर बड़े मिलेंगे और उनमें आप इन्वॉल्व भी होंगे। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ शुभता मिलेगी। आज प्रोफेशनल लाइफ में कुछ वाहन से संबंधित चिंताओं से मुक्ति है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और डाइजेशन में दिक्कत रहेगी। आज तुला राशि वाले एक लौंग खा लीजिएगा, ये आपके लिए उपाय रहेगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज रिवील नहीं करने हैं। बादामी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, बहुत शुभ समय है, पढ़ाई में बहुत अनुकूलता रहेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में रुके काम बन जाएंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, चिंताओं से मुक्ति देगा। सरकारी क्षेत्र मुश्किलों का हल निकालेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ के बड़े अवसर बनेंगे। आज प्रोफेशनल लाइफ वालों के लिए कुछ नए रास्ते खुल रहे हैं। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ सकारात्मकता देगा। प्रोफेशनल लाइफ भी अच्छा, यहाँ भी सकारात्मकता। दाम्पत्य जीवन, बच्चों का सुख मिलेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, ससुराल से रिश्ता मधुर होगा। लव लाइफ में कुछ तनाव थे वो दूर हो जाएंगे। अगर कल विवाद हुआ था तो दूर हो जाएगा। सकारात्मकता यहीं पर पैदा करना है। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या थोड़ी बहुत दिखाई देती है। प्रयोग क्या करना है? आज सफेद रंग का वस्त्र धारण करना है और क्या नहीं करना है, बड़ों से उलझना नहीं है। सफेद रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, नौ मई, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। ग्रुप स्टडी कर सकते हैं आज। पढ़ाई में आपका हर हाल में लाभ होने वाला है। बाहर जाने के प्रयास सफल होंगे। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में किसी तरह की रुकावट नहीं आएगी। मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, लाभ होता जाएगा। सरकारी क्षेत्र अनुकूलता देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ होगा। आज प्रोफेशनल लाइफ में वाहन का सुख मिलेगा।
दाम्पत्य जीवन बच्चों के साथ अच्छा समय बिता रहा है। पत्नी के विचारों में आज आप मैच कर जाएंगे और दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार होगा आज। एक दूसरे के प्रति विश्वास जागृत करेंगे और उसका आपको फायदा भी दिखेगा। स्वास्थ्य के मामले में धनु राशि वालों को आज लीवर और बैक की प्रॉब्लम दिखाई देती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? अपने मस्तक पर लाल तिलक लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरों के काम में ताक झांक नहीं करना है। काला रंग शुभ है। उनचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, 9 मई सोमवार, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। शिक्षा के लिए कल के प्रयास आज सफल होंगे, परिणाम अनुकूल आएंगे, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बनेंगे, वाहन बदल सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता है, दक्षिण दिशा से ऑफर आएगा। सरकारी क्षेत्र में निवेश का लाभ मिलेगा। आज प्रोफेशनल लाइफ में कोई दोस्त मददगार साबित होगा। दाम्पत्य जीवन में रिश्तों को मजबूत करने के प्रयास सफल होंगे। बाहर भोजन के लिए जा सकते हैं। लव लाइफ अच्छा रहेगा, रिश्ते में मजबूती आएगी। डेट पर जाने का कार्यक्रम आज न करें तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर और आंख की समस्या रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज मकर राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की चीज देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज ब्लैक कलर नहीं पहनना है। हरे रंग की शुभता है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, 9 मई सोमवार, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी। पढ़ाई खूब अच्छी है। दिमाग को थोड़ा सा पुरानी चीजों से बाहर निकालिएगा और फिर देखिएगा कि शिक्षा में कैसे रमेंगे आप। व्यापार अनोखा है, बिल्कुल अच्छे से चलेंगे। बिजनेस में कोई रुकावट नहीं आएगी। चिंता बिल्कुल भी ना करिएगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, बड़ा लाभ होगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है। गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। प्रोफेशनल लाइफ निवेश का फायदा देगा, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र, प्रोफेशनल लाइफ और अब मैरिड लाइफ। आज ससुरालों से, ससुरालियों से रिश्तों को मधुर किया जा सकता है। बैठ करके कुछ अच्छा निर्णय लेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, शुभता जरूर है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज कुंभ राशि वालों को किसी छोटे बच्चे को टॉफी चॉकलेट देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन, फिफ्टी फाइव।
बात करते हैं अब मीन राशि की। दिनांक 9 मई सोमवार, सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी मीन राशि के लिए आज स्थिति सुधार वाली है। शिक्षा के क्षेत्र में भी सुधार, व्यापार में भी सुधार, प्राइवेट सेक्टर के लिए भी अवसर अच्छे मिल रहे हैं, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए तमाम चिंताओं से मुक्ति देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, लेकिन प्रोफेशनल लाइफ को लेकर के आज सजग रहिएगा। कोई काम हाथ से निकालने की कोशिश कर सकता है, आप सजग रहेंगे तो पॉजिटिव रहेंगे और काम आपका बच जाएगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति में सुधार अपने आप आएगा, बच्चों का साथ बना रहेगा, लेकिन लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट और किडनी की समस्या आज दिखाई देती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज प्रयोग के तौर पर नीले रंग का धागा अपने पास रखिए शाम तक। इसके बाद इसको निकाल कर कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है, आज किसी को गाड़ी मांगने आए तो गाड़ी मत दीजिएगा। नीला रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। ये तो रहा राशियों का हाल हमारे साथ। कल परसों, आज और कलकत्ता मिल सकते हैं। कल परसों दस ग्यारह बारह, ये तीन दिन आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं रांची में। अगर रांची में मिलना चाहते हैं तो आपके सामने नंबर चल रहा है। इसके बाद रायपुर और फिर नागपुर आपके पास अवसर है। मिलने के लिए आप दिए गए नंबर पर तुरंत व्हाट्सएप कर लीजिएगा और मिलने का समय सुनिश्चित कर लीजिएगा। शुरुआत अब आज के भाग्याक्षर की। मेष ख अक्षर, वृषभ ह, मिथुन प अक्षर, कर्क ज, सिंह च अक्षर, कन्या सा, तुला ह अक्षर, वृश्चिक ब, धनु त अक्षर, मकर का, कुंभ प अक्षर, मीन न। शुभ भाग्याक्षर है। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के इंक वाली कलम से लिखिए और अपने पास रख लीजिए। अब आज का एस्ट्रो क्विज। शनिदेव की ढैया कितने समय की होती है? एक साल, दो साल, ढाई साल या पांच साल? शनिदेव की ढैया, एक ढैया कितने साल की होती, कितने समय की, हमने दिया है, विकल्प दिया, और सही उत्तर जो भी आपको लगे वो आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए। नंबर हमारा व्हाट्सएप का और टेलीग्राम का एक ही है, आपके सामने चल रहा है। इसी नंबर पर आपको व्हाट्सएप करके अपनी दो फोटोग्राफ के साथ भेजना है। ध्यान दीजिए, आप अभी भी आप में से बहुत सारे लोग अपने फ़ोटोज़ नहीं भेज रहे हैं, उनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। फ़ोटो भेजना कंपलसरी है और नाम, कॉलिंग नंबर।
कॉल तो कभी भी जा सकती है। शुरुआत करते हैं अब आज का सक्सेस की। काले तिल और काले चने एक एक चुटकी किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए चींटियों आदि के लिए, बस। जिसकी आज बर्थ एनिवर्सरी और मैरिज एनिवर्सरी है 9 मई को, हमारी तरफ से पहले शुभकामनाएं। जिसका बर्थ एनिवर्सरी है सोमवार के तीन व्रत करना है और किसी ज़रूरतमंद को धन देना है। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, नीला रंग का कपड़ा दान करना है और दो लोगों को पति पत्नी मिलकर बैठाकर स्नेहपूर्वक आदरपूर्वक भोजन करा दे, काम पूरा। बस। कल हमने जो प्रश्न किया था, अब बारी आ गई है उसके सही उत्तर को जानने की और भाग्यशाली विजेता से बात करने की। कल हमने आपसे प्रश्न किया था कि नींद न आने की बीमारी किस ग्रह से देखी जाती है, कौन सा ग्रह दूषित अथवा पीड़ित होने पर आदमी अनिद्रा का शिकार होता है। आपके विकल्प थे ए शनि, माफ कीजिएगा, ए गुरु, बी शनि, सी केतु, डी राहु। आप सबने पापी ग्रहों को जिम्मेदार ठहराया, जबकि बृहस्पति इसका सही उत्तर है, ए बृहस्पति। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति पीड़ित है तो आपको अनिद्रा जरूर होगी, क्योंकि बारहवें भाव का कारक देवगुरु है, बृहस्पति है, मीन राशि है बारहवां भाव काल पुरुष की कुंडली में। तो जिसने भी बृहस्पति दिया है उनको हमारी तरफ से शुभकामनाएं और बधाइयां। और अब आइए उनसे बात कर लेते हैं। हेलो
हेलो
जी, श्री राधे।
हाँ जय श्री जय श्री राधे, नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार जी जयेश जी, आज भाग्यशाली विजेता बन गए।
अच्छा अच्छा अच्छा, मैंने तुम्हारा नंबर देख के पता चल गया क्या मेरा नंबर आ गया, बहुत दिनों से ट्राई करता था मैं।
अरे आज आप भाग्यशाली बन गए। जयेश जी कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं गुजरात बड़ौदा सिंगौर से बात कर रहा हूँ। मैं अपने ऑनलाइन मेरे तीन लड़के की बात की थी, वो स्कीम तुमने रखी थी ना वहाँ।
अच्छा, ऑनलाइन तीन बच्चों का आपने बात किया था।
हाँ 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 हाँ, पर बरोबर टाइम नहीं मिला था, कुछ पता नहीं क्या हुआ, बरोबर बात हुई नहीं थी।
हम्म। अच्छा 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 अच्छा। तो आज तो आज आज लेकिन आप भाग्यशाली बन गए और आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया कि जो है अनिद्रा के लिए बृहस्पति जो है जिम्मेदार होता है।
हाँ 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 हाँ, गुरु होते हैं अनिद्रा के लिए।
कैसे जाना आपने इसके बारे में?
मैंने जाना कि मेरा एक दोस्त है, उसको ऐसा प्रॉब्लम है और और उसको गुरु है,
हाँ। अच्छा, क्या बात। आप
तो उसको छह महीना से ऐसा प्रॉब्लम होता है।
अच्छा, उसको नींद नहीं आती।
हाँ, उसको नींद नहीं आती है। तुला राशि का है।
क्या बात है, बताइए, आपने बिल्कुल सही पकड़ लिया है। तो अब हम
<laughs> मेरी बात सुनो, तुम जब टीवी पर से प्रोग्राम देते थे तब से मैं अपना प्रोग्राम देख रहा हूँ।
हम्म हम्म। क्या बात है जयेश जी, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा।
हाँ, तुमने वो सूर्य की बात की थी कि वो बेल का पेड़ का दूध लगाने का था
हम्म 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 हम्म।
तीसरी उंगली पे।
बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है।
अच्छा, तो तुमने ऐसे ही ट्रिप दी थी।
हाँ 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 हाँ।
हाँ हाँ, तब से मैं आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ, तुम आज तक पर आते थे।
आज तक पे आते थे, बिल्कुल ठीक कहा आपने। जयेश जी, किसके बारे में जानना है अब आपको?
मेरे तो जानना है, मेरा लड़का है वो लंदन से अभी आया है और बाईस तारीख को जाने वाला है। वो मैंने आपको तिधर में <clears throat> skin की बात की थी, तिधर भी तुमने ऐसा बोला था, तो उसका मैरिज 2024 में होगा।
बताइए, date of birth, date of birth बताइए।
डेट ऑफ बर्थ एक मिनट में बताता हूँ। उसका नाम धीरज है।
जी जल्दी करें आप, आप रिकॉर्डिंग ऑन है, जल्दी करिए आप।
हाँ जल्दी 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 एक मिनट एक मिनट मैं उसका डायरी खोल के बताता हूँ।
माफ़ी चाहेंगे जयेश जी, समय बहुत कम होता है हमारे पास।
एक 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 मिनट एक मिनट में बता रहा हूँ आप।
जी।
गीता, ओ गीता, धीरज के बर्थडे नहीं है खबर है? सत्ताईस सात पंचानवे।
सत्ताईस जुलाई पंचानवे।
हाँ।
टाइम बताइए।
टाइम का गीता? सवारे चार तीस सुबह।
सुबह चार बज के बारह बीस मिनट।
हाँ हाँ।
बड़, बड़ौदा।
बड़ौदा नहीं, सिनोर, सिनोर। तो जन्म प्लेस क्या है तो करवन, करवन है बर्थडे प्लेस।
पूछें क्या प्रश्न है इसके लिए?
उसकी शादी का कैसा हुआ?
जी, इसका मिथुन लग्न है, कर्क राशि है और फिलहाल विवाह का योग अभी बन चुका है बृहस्पति के शनि देव के पास आने से, तो अभी संयोग बन चुका है शादी का इसके।
लड़की देखने का चल रहा है। हाँ
तो इसके लिए ना शुक्रवार का एक व्रत करवा दीजिए, लड़की ठीक मिलेगी।
हाँ
हालांकि कुछ बाधाएं भी इसके जीवन में आ रही हैं, इसीलिए थोड़ा सा अचानक से आ आ करके रिश्ता नज़दीक तक टिक के नहीं कट जाता है।
हाँ। दो रिश्ता में हाँ हुई, उसके बाद कैंसिल हुआ।
चंद्रमा शुक्र और बृहस्पति में संबंध है, द्वितीय द्वादश और सप्तम में संबंध है इसके जन्मांक में, तो ये, ये विलंब का कारक है।
हाँ।
तो शुक्रवार का एक व्रत कर लेगा ये, और बिल्कुल नॉनवेज नहीं छूने दीजिएगा।
नॉनवेज नहीं खाता, जय स्वामीनारायण है हम।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है।
हाँ।
तो ये दो चीज़ करवाइए और एक विवाह बाधा शांति यज्ञ इसके लिए करवाना होगा अगर ये रिश्ते में दिक्कत आती है।
अच्छा, तो विवाह बाधा यज्ञ करना तो कितना खर्चा होगा?
वो हम बता देंगे आपको व्यक्तिगत तौर पर, एक बार आप बात कर लीजिएगा तो हम उसको बता देंगे उसके बारे में विस्तार से आपको।
अच्छा अच्छा, वो बाईस तारीख को वो तो जाने वाला है, फिर वो उसका स्टडी चल रहा है लंदन में।
हाँ, उससे पहले हम कुछ करवा देंगे, आप चिंता मत करिए।
हाँ हाँ, वो बात तो सही है।
जी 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 जी।
बाईस तारीख के उसकी स्टडी चल रही है उसको।
चले, अब अब ज़्यादा विस्तार से इस समय बात नहीं हो पाएगी।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ।
हाँ, फिर आप बात कर लेंगे व्यक्तिगत तौर पर आपसे।
अच्छा ओके, मैं अपने व्यक्तिगत से बात करूंगा।
ओके, राधे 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 राधे।
मैं आपको बहुत खुश हूँ, धन्यवाद। राधे राधे।
धन्यवाद धन्यवाद जयेश जी, धन्यवाद।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ओके।
ओके।
हाँ।
तो आप भी इस तरह से बात कर सकते हैं और जल्दी से अगर आपने अब तक कमाने के लिए, स्थायी सदस्यता के लिए पश्चिमेश्वर शनिधाम अकाउंट में 2000 सबमिट नहीं किया है तो आपके पास अभी मौका है। जल्दी करें, समय कम है, किसी भी पल हम बंद कर सकते हैं इस ऑफर को। दान तो फिर भी आजीवन ताउम्र साल दर साल चलता रहेगा। बहुत बहुत आभार आप लोग का प्यार बनाए रखने के लिए। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें। नमस्कार, have a nice day, Shri Radhe. 2000 की सहयोग राशि देते ही आप शनिधाम के सदस्य बन जाएंगे, जिसके बाद आपको कुछ कार्य दिया जाएगा, जिसकी पूरी जानकारी आपको 30 मई 2022 दिन सोमवार, सोमवती अमावस्या शनि जयंती के दिन बनारस में होने वाले शनि शरणम समारोह में दी जाएगी। शनिदेव के आशीर्वाद से आप जीवन पर्यंत आर्थिक समृद्धि को प्राप्त करेंगे, इसका वचन हम आपको देते हैं।